नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA_Academy पर। देखिए, हमारा ये Ghatna_Chakra का राजव्यवस्था एवं शासन का टॉपिक चल रहा है, जहां पर फिलहाल हम लोग बात करेंगे उद्देशिका के बारे में। कल देखिए आप लोगों को वैसे ये चैप्टर कल ही करवा देना चाहिए था, लेकिन खांसी जो है वह लगातार आ रही थी, इस वजह से जो है चीज़ों को रोका गया था। फिलहाल अभी सब कुछ सही है, लेकिन एक चीज़ को लेकर के आप लोग निश्चिंत रहिएगा कि जो लेक्चर्स है या जो सारे सब्जेक्ट हैं वह आप लोगों के कंप्लीट करवाए जाएंगे, वो भी हर हाल में। <coughs> ठीक है, तो अभी भी देखिए हल्का फुल्का, चल चल छोड़िए उसको, ठीक है। तो निश्चिंत रहिए उस चीज़ को लेकर के, आप लोगों को सारे लेक्चर या सारे सब्जेक्ट आपके कंप्लीट करवाए जाने ही जाने हैं, ठीक। तो चलिए डिस्कशन को शुरू करते हैं और चलते हैं उद्देशिका के प्रश्नों की तरफ। और थोड़ा-थोड़ा आप लोग भी मोटिवेट करते चलिएगा, किस प्रकार से करेंगे तो लाइक करते चलिएगा, जो भी चीज़ें हों उनके बारे में कमेंट करते चलिएगा। एक चीज़ और है, कल जो आप लोगों को अनुसूचियाँ पढ़ाई गई थी उसमें जो है कुछ थोड़ी बहुत सुधार है। जैसे कि मैंने बोल दिया था कि बारहवीं अनुसूची के अंतर्गत बारह विषय आते हैं, तो नहीं, बारह नहीं अठारह विषय आते हैं। पांचवी अनुसूची में मैंने बोल दिया था कि ए एम टी एम से संबंधित है, तो नहीं, ए एम टी एम यानी असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम से भिन्न राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है यह पांचवी अनुसूची। और छठवीं अनुसूची जो है वह संबंधित है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से। हालांकि इनके बारे में कमेंट करके आप लोगों को तुरंत ही मैंने बता भी दिया था या अवगत करवा दिया था, तो कमेंट भी कभी-कभी पढ़ लिया करिए। चलिए चलते हैं इसके प्रश्नों की तरफ और बात करते हैं सबसे पहले प्रश्न के बारे में। अच्छा, एक चीज़ बताइए, उद्देशिका संविधान का भाग है या नहीं है? चलिए, उद्देशिका जो है वह संविधान का भाग है, ठीक है, यह आप ध्यान में रखते चलिएगा। संशोधन हो सकता है कि नहीं? हुआ है ना एक बार बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से, जब उद्देशिका में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। ध्यान आया कुछ? तो यह सारी चीज़ें हम लोगों को पता है, बस हम ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो आइए ध्यान देते हैं थोड़ा सा प्रश्नों के माध्यम से। सबसे पहला प्रश्न है, पूरी की पूरी प्रस्तावना दी हुई है यहाँ पर और बीच में डैश डैश करके एक जगह बना दी गई जहाँ पर आपको इस डेट को लिखना है कि कब हमारा संविधान अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया था। पूरी चीज़ें देखेंगे। सबसे पहले पढ़ लेते हैं हमारे संविधान की प्रस्तावना क्या है या उद्देशिका में क्या लिखा है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज डैश डैश को एतत् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो प्रस्तावना में प्रयुक्त होने वाला सर्वप्रथम शब्द है प्रभुत्व संपन्न, दूसरा है समाजवादी, तीसरा है पंथ निरपेक्ष, चौथा है लोकतंत्रात्मक और पांचवा है गणराज्य। तीन तरीके की स्वतंत्रता है, पहला है सामाजिक, दूसरा है आर्थिक, तीसरा है राजनैतिक। स्वतंत्रता नहीं, सॉरी, <coughs> तीन तरीके का न्याय है, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। ठीक है, पांच तरीके की स्वतंत्रता है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। पांच तरीके की स्वतंत्रता है। दो तरीके की समता या समानता है, कौन कौन सी? प्रतिष्ठा और अवसर की समानता है, ठीक, और एक तरह की बंधुता है। ठीक है, तो बताइए संविधान को कब अधिनियमित, अंगीकृत और आत्मार्पित किया गया था? 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। <clears throat> भारतीय गणतंत्र की 26/1/1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? ए लोकतंत्रात्मक गणतंत्र, बी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, बी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, या डी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, तो यह सब कब जोड़ा गया था? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से। हालांकि धर्मनिरपेक्ष शब्द का प्रयोग हमारे संविधान में नहीं किया गया है, पंथ निरपेक्ष यानी और छोटी अवधारणा का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो <coughs> कौन सा सही हो जाएगा? प्रभुत्व संपन्न हमने पढ़ा, ठीक है, बाद में क्या जोड़ा गया? पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। तो कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, 26/1/1950 को संविधान की जो मूल स्थिति थी वह थी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए। बीच के समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द उस समय संविधान में नहीं थे।
देखिए, 26/1/1950 को भारतीय गणतंत्र की संवैधानिक वस्तु स्थिति भारतीय संविधान की तात्कालीन उद्देशिका के अनुसार संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य की थी। समाजवादी पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द इसमें बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 की धारा दो के द्वारा जोड़ा गया था। धारा और याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से यह तीन शब्द उद्देशिका में जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये याद रखने की जरूरत है। चलिए, भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? ए उद्देशिका, बी मूल अधिकार, सी राज्य की नीति के निदेशक तत्व या डी मूल कर्तव्य। चलिए, जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, उद्देशिका में जो है हमारे संविधान निर्माताओं का मत जो है वह प्रतिबिंबित होता है। कैसे? तो बताया गया है कि किस प्रकार का वह संविधान या किस प्रकार का भारत चाहते हैं। वे ऐसा भारत चाहते हैं जिसमें सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिले लोगों को, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास एवं धर्म की स्वतंत्रता प्राप्त हो, उनको प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त हो। तो इस प्रकार से देखिए, भारत के संविधान निर्माताओं का मत उद्देशिका में प्रतिबिंबित होता है। यह संविधान निर्माताओं की मनः स्थिति को समझने की एक कुंजी है। यह संविधान निर्माताओं के सिद्धांतों एवं आदर्शों को प्रदर्शित करता है। संविधान की प्रस्तावना ने देश को एक नियति के आकार, देश की नियति को आकार देने में प्रमुख भूमिका निभाई है। अब प्रस्तावना के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य, तेरह दिसंबर 1946 याद रखने वाली तारीख, तेरह दिसंबर 1946 को संविधान सभा के समक्ष जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी 1947 याद करने वाली डेट, 22 जनवरी 1947 को पारित किया गया और इसे ही परिवर्तित करके संविधान की प्रस्तावना के रूप में स्वीकार कर लिया गया। नेक्स्ट, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व या बंधुत्व का उल्लेख किया गया है, उसी क्रम में बताना है आपको। ए तीन पाँच दो एक, बी एक तीन पाँच दो, सी दो पाँच तीन एक या डी पाँच दो एक तीन। <clears throat> तो हमारे संविधान में तीन प्रकार का न्याय है, ठीक, पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, दो प्रकार की समानता और एक प्रकार का बंधुत्व, यानी कि ऑप्शन नंबर ए तीन पाँच दो एक जो है यह सही हो जाएगा। नेक्स्ट और अगला प्रश्न देखते हैं।
पूछा जा रहा है यहाँ पर कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? ए गणतंत्र, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, सार्वभौम सत्ता संपन्न। बी सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, गणतंत्र। सी सार्वभौम सत्ता संपन्न, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी और गणतंत्र। या डी सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी और गणतंत्र। ठीक है, चलिए शब्दों को हटाना शुरू करते हैं। क्रम पूछा जा रहा है जो हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए, ठीक है। <coughs> तो देखिए सबसे पहले जनवादी शब्द का हमारे संविधान में कहीं प्रयोग नहीं किया गया है, ठीक है, तो यह हटा दीजिए आप। उसके बाद गणतंत्र भी है, धर्मनिरपेक्ष नहीं, पंथ निरपेक्ष है, समाजवादी भी है और सार्वभौम सत्ता संपन्न भी है। तो सबसे पहले किसका प्रयोग किया गया है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न या सार्वभौम सत्ता संपन्न। तो इन तीनों में से एक कोई देखिए। उसके बाद समाजवादी शब्द का प्रयोग किया गया है, तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी समाजवादी। लेकिन जनवादी तो नहीं है ना। पंथ निरपेक्ष की बात की गई है, यानी कि धर्म निरपेक्ष भी कह सकते हैं, धर्म निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणतंत्र, यानी कि जो परफेक्ट आंसर है वह बी हो सकता है, ठीक है। लेकिन <clears throat> यहाँ पर कहीं भी इस चीज़ का उल्लेख नहीं है, ठीक है। आप डी के साथ भी जा सकते हैं, सार्वभौम सत्ता संपन्न, जनवा समाजवादी, पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष और जनवादी को यदि आप लोकतंत्रात्मक से लें तब <coughs> तब आप ऑप्शन नंबर डी के साथ जा सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए, इसमें कुछ करवाने लायक है नहीं, प्रश्न ही यह जो है गलत दिया हुआ है, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? ए सार्वभौम प्रजातांत्रिक गणतंत्र, बी एक समाजवादी प्रजातांत्रिक गणतंत्र, या डी एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र, या डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारे संविधान में भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणतंत्र बनाने की बात कही गई है। चलिए अगला देखते हैं।
पूछा जा रहा है कि निम्न शब्दों पर विचार करें। ए समाजवादी, बी प्रजातांत्रिक, सी सार्वभौम या डी धर्मनिरपेक्ष। इन शब्दों को विचारानुसार क्रम में लगाना है आपको, जैसे जैसे यह प्रस्तावना में आए हैं। A C A D B, B C D A B, C C D B A या डी डी ए सी बी। तो सबसे पहले सार्वभौमिक या फिर संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, यानी कि सी सबसे पहले आ जाएगा एक नंबर पे। उसके बाद प्रयोग किया गया है समाजवादी शब्द का, यानी कि ये दूसरे नंबर पे चला जाएगा। फिर आया है प्रयोग पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष शब्द का, यानी कि यह तीसरे नंबर पर चला जाएगा। उसके बाद प्रयोग किया गया है लोकतंत्रात्मक या प्रजातांत्रिक का, तो यह चौथे नंबर पर चला जाएगा। फिर पांचवें नंबर पर गणतंत्र शब्द का प्रयोग की, गणराज्य शब्द का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो क्रम लगाते हैं C A D B, C A D B, option number A हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया है? ए बयालीसवां संशोधन, बी चौवालीसवां संशोधन, सी छियालीसवां संशोधन या फिर डी चौहत्तरवां संविधान संशोधन अथवा ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। <clears throat> चलिए, तो जो सही आंसर है वह आप सबको कई बार बताया गया है कि संविधान में संशोधन किया गया था। संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से, जिसके तहत संविधान में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। निम्नांकित में से कौन सा बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था? तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, यानी कि ऑप्शन नंबर सी समाजवाद और पंथ निरपेक्ष जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के बाद या 1976 के माध्यम से। <clears throat> भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द जोड़े गए थे, तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से तीन शब्द धर्मनिरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? ए मौलिक अधिकार, बी संविधान की प्रस्तावना, सी नवमी अनुसूची या डी राज्य की नीति के निदेशक तत्व। तो हमारे भारत के संविधान की प्रस्तावना भारत को एक पंथ निरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करती है। अच्छा, पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष में डिफरेंस क्या है? बस मामूली सा डिफरेंस है। धर्म बड़ा संकल्पना है, बड़ी बात करता है, ठीक है, और पंथ जो है इसके अंदर आ जाता है। जैसे वर्तमान में आप बुद्धिस्ट बुद्धिज़्म को देख लीजिए, जैनिज़्म को देख लीजिए। अगर आप इनको धर्म मानते हैं तो और छोटे में चलते हैं, हिंदू धर्म के अंतर्गत आने वाले पंथों के बारे में बात करते हैं, जैसे कि <clears throat> कौन सा पंथ लें, एक सूरमा पंथ है, सूरना पंथ है, ठीक है, अभी आपको टेस्ट सीरीज में बताया जाएगा इसके बारे में। तो सूरना पंथ है, ठीक है। एक जैसे कि आपका हो गया, हाँ, एक कुछ लोग होते हैं साईं के पुजारी होते हैं, साईं पंथ मान लीजिए उनको, ठीक है। एक कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ क्या कहते हैं उनको मानते हैं, राम की पूजा करते हैं, उसको अलग पंथ मान लीजिए। एक कृष्ण पंथी होते हैं, ठीक है, जैसे कि सैवनार, जैसे कि वो नहीं है नयनार हो गए, या फिर नयनार नहीं हो गए, नयनार हो गए दक्षिण भारत के, या फिर क्या कहते हैं उनको, अडयार बोलते, शिव सैवनार क्या बोलते हैं उनको, अरे चलिए शब्द नहीं याद आ रहा, आप लोग समझ गए होंगे। तो इस प्रकार से मतलब धर्म के अंदर ही जो छोटी छोटे लोग और कुछ और चीज़ों को नहीं मानते, थोड़ा बहुत प्रगाढ़ हो जाते हैं, तो उनको पंथ बोला जाता है। तो हमारे संविधान में और छोटी और माइक्रो लेवल पे बात करते हुए बोला गया कि हम जो है इससे भी निरपेक्ष रहेंगे, या हमारा राज्य जो है वह इस पंथ से भी निरपेक्ष रहेगा। धर्म तो छोड़िए छोड़िए, पंथ से भी निरपेक्ष रहेगा। जैसे सिंपल आप ले लीजिए तो जैसे इस्लाम है, इस्लाम में आप सामान्य रूप से जानते होंगे शिया और सुन्नी। तो धर्म अगर बोलेंगे तो इस्लाम की बात करेंगे, और पंथ अगर बोल देंगे तो शिया और सुन्नी की बात कर रहे हैं। तो राज्य इनके खिलाफ भी, इन इनसे भी अलग रखेगा खुद को, ना वह शिया के पक्ष में रहेगा ना सुन्नी के पक्ष में रहेगा, ठीक है। <clears throat> Next next अब यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? कब? 1975। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1976। बस बात खत्म। कौन सा शब्द नहीं सम्मिलित था? अखंडता, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, तीन शब्द जोड़े गए थे, बाकी सब मूल संविधान में थे। <clears throat> Next है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन से शब्द बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए हैं? ए समाजवाद, बी ग्राम स्वराज, तीसरा पंथ निरपेक्षता और चौथा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। सही उत्तर का चयन कूट के माध्यम से करना है। कूट है ए एक दो तीन, बी एक और तीन, सी एक दो और चार, या डी दो तीन और चार।
चलिए, तो कौन कौन सा शब्द जोड़ा गया था? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। कौन कौन से शब्द यहाँ पर शामिल हैं? समाजवाद और पंथ निरपेक्षता। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, पूछा जा रहा है कि संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सही है। पहला, पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव या उद्देश्य प्रस्ताव को अंततोगत्वा उद्देशिका बना लिया गया। दूसरा, इसकी प्रकृति न्यायोग न्याययोग्य या जस्टिसिएबल नहीं है। तीसरा, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है। और चौथा, संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता है। कूट है ए केवल एक और दो, बी केवल एक दो और चार, सी केवल एक दो और तीन, या डी केवल दो तीन और चार। चलिए, यह आपको बताया गया कि 13 दिसंबर 1946 को नेहरू ने जो ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव प्रस्तुत किया था उसी को उद्देशिका के रूप में स्वीकार कर लिया गया था 22 जनवरी 1947 को। अब इसमें संशोधन नहीं किया जा सकता, यह भी बार बार आपको बताया गया कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से इसमें तीन शब्द पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और समाजवादी पंथ निरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया। तो दो तो सही हो गया, एक और तीन। अब एक और तीन किनमें किनमें शामिल है? अरे तीसरा तो गलत हो गया ना, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, मतलब उद्देशिका का संशोधन किया जा सकता है। तो तीसरा ऑप्शन गलत होते साथ ही हमारा सही आंसर मिल जाएगा। देखिए कौन कौन सा गलत हो जाएगा, पहला और सी और डी जो है यह गलत हो जाएगा। ठीक है, अब संविधान की प्रकृति न्यायोगत नहीं है, यह बिल्कुल सही बात है। संविधान की प्रकृति जो है यह न्यायोगत नहीं है। ठीक है, जस्टिसिएबल मतलब आप संविधान को संविधान की प्रस्तावना को लागू करवाने के लिए न्यायालय में नहीं जा सकते हैं कि भैया इसमें ये बात कही गई, हमको ये चीज़ दिलवाइए। जिस प्रकार से आप मूल अधिकारों के लिए चले जाते हैं सीधा सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट में कि भैया हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है, तो आप प्रस्तावना को लेकर के नहीं जा सकते। प्रस्तावना ठीक उसी प्रकार से है जैसे कि डीपीएसपी, उसकी प्रकृति भी न्यायोगत नहीं है, ना ही प्रस्तावना की प्रकृति न्यायोगत है। तो एक और दो दोनों सही हैं और संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को भी यह रद्द नहीं कर सकती है उद्देशिका। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यह सही है, एक दो और चार। ठीक है, देखिए यहाँ पर नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत संविधान सभा प्रस्तुत तथा संविधान सभा द्वारा 22 जनवरी 1947 को स्वीकृत ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य ही उद्देश्य प्रस्ताव ही अंततोगत्वा भारतीय संविधान की उद्देशिका बना था। प्रस्तावना का यह प्रस्तावना का विधिक स्वरूप यह है कि इसे लागू नहीं किया जा सकता है, नॉन जस्टिसिएबल है, ठीक है। इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। यद्यपि संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकती, हालांकि तथापि केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार संविधान की उद्देशिका का उपयोग संविधान के अस्पष्ट क्षेत्रों की व्याख्या करने में किया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, संविधान के जो भी अस्पष्ट क्षेत्र हैं उनकी व्याख्या के लिए उद्देशिका का प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन यह न्याय योग्य नहीं है उद्देशिका। ठीक, उद्देशिका में संशोधन संभव है, इसके बारे में कई बार देख चुके हैं। संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? ए, यह लागू किया जा सकता है। बी, यह लागू नहीं किया जा सकता है। सी, विशेष परिस्थितियों में लागू किया जा सकता है। या डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जस्टिसिएबल है कि नहीं है? नहीं है, ठीक है, तो यह लागू <coughs> नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था, तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से तीन शब्द जोड़े गए थे, पंथ निरपेक्षता, समाजवाद और अखंडता। समाजवादी शब्द उद्देशिका में कब जोड़ा गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन द्वारा लाया गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे। समाजवादी नहीं शामिल था, अखंडता नहीं शामिल था और पंथ निरपेक्ष, यानी कि 1 2 3, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है यह सही हो जाएगा, क्योंकि इन तीनों शब्दों को बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से हमारे संविधान की उद्देशिका में शामिल किया गया था। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया, तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान के आमुख, उद्देशिका को ही आमुख भी बोला जाता है, ठीक है, या प्रस्तावना। भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। पहला, सामाजिक तथा आर्थिक न्याय। दूसरा, विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तीसरा, अवसर की समानता। और चौथा, व्यक्ति की प्रतिष्ठा। अधोलिखित कूटों में से सही उत्तर का चयन करना है आपको।
ए एक और दो, बी एक दो और तीन, सी दो तीन और चार, या डी सभी चारों। चलिए, जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक यानी कि तीन तरीके के न्याय दी गई है। पांच तरीके की स्वतंत्रता कौन कौन, आइए नीचे लिखा हुआ वहीं देख लेते हैं। देखिए, हमारे संविधान में तीन तरीके की तीन तरीके का न्याय दिया गया है, सुनिश्चित किया गया है, सामाजिक, आर्थिक और <coughs> राजनैतिक न्याय। पांच तरीके की स्वतंत्रता स्वतंत्रता सुनिश्चित की गई है प्रस्तावना में, विचार की, अभिव्यक्ति की, विश्वास की, धर्म की और उपासना की। दो तरीके की समता की बात की गई है, प्रतिष्ठा और अवसर की, और व्यक्ति की गरिमा को भी सुनिश्चित करने की बात हमारा संविधान की प्रस्तावना करता है। कथन और कारण के रूप में यह प्रश्न दिया हुआ है, जिसमें से कथन ए है कि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, और कारण आर है कि इसे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया। नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर का चयन करना है। ऑप्शन है ए, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। बी, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी, ए सही परंतु आर गलत है, या डी, ए गलत परंतु आर सही है। ऑप्शन नंबर ए सही है भाई, क्यों इतना परेशान है। समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य शब्द को जो है हमारे संविधान में जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से। इसके पहले जब यह दोनों शब्द शामिल नहीं थे तो क्या था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। तो क्या है, कथन कारण की सही व्याख्या कर रहा है और दो के दोनों ही सही हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> पूछा जा रहा है कि भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है ए प्रजातांत्रिक भारत शब्दों से, बी जनता के जनतंत्र शब्दों से, या सी जनता के लोकतंत्र शब्दों से, या डी हम भारत के लोग शब्दों से। जाहिर सी बात है, सबको पता है, ऑप्शन नंबर डी हमारे संविधान की प्रस्तावना हम भारत के लोग या we the people of India के नाम इंडिया से शुरू होती है। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है कि जनता जो है वह सर्वशक्तिमान है और किसी भी बाह्य सत्ता के अधीन नहीं है, यानी कि भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है।
हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? तो संविधान की प्रस्तावना में किया गया है हम भारत के लोग या we the people of India नाम के शब्दों का प्रयोग। सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव हैं, यह सिद्धांत जाना जाता है। ए सार्वभौमिकता, बी समष्टिवाद, सी समाजवाद या डी अंतःक्रियावाद। चलिए ऑप्शन नंबर ए सही है, सभी व्यक्ति पूर्णतः हैं और समान रूप से मानव है। ठीक है, यानी यह सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? सार्वभौमिकतावाद कहा जाता है इसको, कि सभी लोग जो है वह समान हैं और अपने आप में पूर्ण हैं, ऐसा कोई छोटा या कोई बड़ा नहीं, किसी के लिए कुछ विशेष कानून, किसी के लिए कुछ कानून नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, देखिए सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सार्वभौमिकतावाद के नाम से जाना जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार सभी व्यक्तियों को उनके मानव अधिकार समान रूप से बिना किसी विभेद के उपलब्ध होने चाहिए। <clears throat> नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? ए भारत में अनेक धर्म हैं, बी भारतीयों को धर्म धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, सी धर्मानुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, या डी भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। जाहिर सी बात है, भारतीय संविधान में प्रयुक्त या भारत के संदर्भ में प्रयुक्त धर्मनिरपेक्ष शब्द का जो वास्तविक अर्थ है वह यह है कि भारत में राज्य का कोई और किसी प्रकार का धर्म नहीं है। ठीक है, और हमारे संविधान में तो पंथ निरपेक्ष शब्द का प्रयोग किया गया, यानी कि भारत के राज्य का कोई भी अपना पंथ भी नहीं है। ठीक, नेक्स्ट, आप इसे इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि राज्य जो है वह सभी धर्मों को समान रूप से आश्रय देगा या समान रूप से संरक्षण भी प्रदान कर सकता है। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? ए समाजवादी, बी पंथ निरपेक्ष, सी प्रभुता संपन्न या डी लोक कल्याण। कहीं भी पढ़ा इसको? <laughs> ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही है, लोक कल्याण शब्द कहीं भी नहीं है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? ए विचार की स्वतंत्रता, बी विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता, सी विश्वास की स्वतंत्रता या डी आर्थिक स्वतंत्रता। चलिए, यह दोनों तो एक ही बात हो गई ना। वैसे सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है हमारे संविधान की प्रस्तावना में, न कि आर्थिक स्वतंत्रता की बात की गई है। ठीक है, जबकि विचार करने की, विश्वास करने की, अभिव्यक्ति करने की और बताइए धर्म की, उपासना की, इन सब की स्वतंत्रता प्रदान की गई है हमारे संविधान में।
देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक यानी तीन तरीके का न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना यानी कि पांच तरीके की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता यानी कि दो तरीके की समानता की बात कही गई है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है? <coughs> ए सामाजिक न्याय, बी आर्थिक न्याय, सी राजनीतिक न्याय या डी धार्मिक न्याय। तो हमारे संविधान की प्रस्तावना में कहीं पर भी धार्मिक न्याय शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। सम-, संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? ए समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। बी उक्त शब्द 1977 के संशोधन द्वारा जोड़े गए। सी उक्त शब्द 1985 के संशोधन द्वारा जोड़े गए या फिर उक्त शब्द संविधान की प्रस्तावना के अंग अभी भी नहीं है। चलिए, तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। इनको आगे चल करके बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से हमारे भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। ठीक है, हालांकि यह प्रयोग किए गए थे तीन एक, यह अधिनियम जो है लागू हुआ था 3/1/1977 से, लेकिन संशोधन तो 1976 वाला ही था। ठीक है, तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? ए मूल अधिकार, बी राज्य की नीति के निदेशक तत्व, सी उद्देशिका या डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। चलिए, जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है हमारी प्रस्तावना, आमुख या फिर उद्देशिका को। ठीक है, और अगर बी आर अंबेडकर के हिसाब से पूछने को आ जाएगा तो आपको वहाँ पर बताना होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्योंकि बी आर अंबेडकर का मानना था कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है वह हमारे संविधान की आत्मा है, बाकी अन्य किसी संदर्भ में आ जाए आपको उद्देशिका को ही टिक करना होगा। देखिए, भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा जाता है। के एम मुंशी ने भारतीय संविधान की उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री या कुंडली अथवा पॉलिटिकल होरोस्कोप कहा था। सुभाष कश्यप ने भी कहा है कि संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा, और प्रस्तावना यदि आधारशिला है तो संविधान उस पर खड़ी अट्टालिका है या फिर इमारत। ठीक, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकारों को संविधान की आत्मा और हृदय कहा है, तो अगर अंबेडकर के संदर्भ में प्रश्न आए तो ऑप्शन डी होगा। ठीक, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा है? तो अभी अभी बताया ना, के एम मुंशी ने कहा है संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली। संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा है? A B R Ambedkar, B Mahatma Gandhi, C Deendayal Upadhyay या फिर डी मोहम्मद अली जिन्ना। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है। संविधान को एक पवित्र दस्तावेज डॉक्टर बी भीमराव अंबेडकर ने कहा है। देखिए, इन्हीं की अध्यक्षता में 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने सात सदस्यीय प्रारूप समिति का भी गठन किया था। ठीक है, डेट याद रखिएगा 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, एक बार डायरेक्ट प्रश्न पूछा था। किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? ए बेरूबारीवाद, बी सज्जन सिंहवाद, सी गोलकनाथवाद या डी केशवानंद भारती वाद। चलिए, जो सही आंसर है वह है option number B. Berubari union के वाद के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो उद्देशिका है वह संविधान का अंग नहीं है। बेरूबारी यूनियन का वाद 1960 का है। ठीक है, इसी में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि उद्देशिका या प्रस्तावना जो है वह संविधान का अंग नहीं है। हालांकि बाद में 1973 में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस निर्णय को पलटते हुए उद्देशिका या प्रस्तावना को संविधान का भाग मान लिया है। तो वर्तमान की स्थिति क्या है? वर्तमान में संविधान का भाग है उद्देशिका, हालांकि इसकी जो प्रकृति है वह न्याय योग्य नहीं है या फिर इसको लागू नहीं करवाया जा सकता है। ठीक है, लेकिन संविधान के अस्पष्ट प्रावधानों को व्याख्या करने के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है। निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? ए यूनियन ऑफ इंडिया बनाम डॉक्टर कोहले, बी बनारसी दास बनाम state of UP, C Bommai बनाम यूनियन ऑफ इंडिया या डी मलक सिंह बनाम स्टेट ऑफ पंजाब। तो केशवानंद भारती तो है ही नहीं, तो बोम्मई सिंह बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के उन्नीस सौ चौरानवे के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि संविधान का भाग है उद्देशिका। ठीक है, और इसका मूल लक्षण है पंथ निरपेक्षता। देखिए, इसके पहले भी केशवानंद के भारती के बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को स्वीकार कर लिया था। तो यदि दोनों एक साथ आ जाए तब आपको केशवानंद भारती के बाद को सेलेक्ट करना होगा अपने सही उत्तर के रूप में। फिलहाल बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा था कि उद्देशिका संविधान का भाग है तथा पंथ निरपेक्षता संविधान का मूल लक्षण है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में बहुमत से दिए गए निर्णय में उद्देशिका को संविधान का भाग माना गया था। निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? ए बेरूबारी विवाद, बी ए के गोपालन विवाद, सी प्रीवी पर्स विवाद या डी केशवानंद भारती विवाद। चलिए डायरेक्ट आंसर कर सकते थे हम लोग, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। केशवानंद भारती विवाद में भारत सुप्रीम कोर्ट ने संविधान की प्रस्तावना को भारत का भाग माना था या भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया था। देखिए केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान के मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया। सर्वोच्च न्यायालय के शब्दों में ही देखें तो उन्होंने कहा था कि हमारे संविधान का प्रसाद उद्देशिका में वर्णित बुनियादी तत्वों पर खड़ा है। यदि इनमें से किसी भी तत्व को हटा दिया जाए तो सारा ढांचा ही ढह जाएगा, अर्थात संविधान वही नहीं रहेगा, अर्थात अपना व्यक्तित्व और पहचान खो देगा। तो <clears throat> संविधान की प्रस्तावना जो है वह हमारे मूल ढांचे का भाग भी है। नेक्स्ट और अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या की गई है। ए मूल अधिकारों के अध्याय में, बी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अध्याय में, सी मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में, या डी संविधान के पाठ में कहीं भी नहीं। <coughs> सॉरी। चलिए <clears throat> जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर सी, मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों या डीपीएसपी और मूल कर्तव्यों के अध्याय में संविधान की प्रस्तावना जिन आदर्शों और उद्देश्यों पर दी गई है उनकी व्याख्या की गई है। जैसे कि आर्थिक सामाजिक स्वतंत्रता की बात की गई है तो न्याय की स्वतंत्रता की क्या कहते हैं, न्याय देने की बात कही गई है तो जो है विश्वास और धर्म की भी स्वतंत्रता दी गई है। इस प्रकार से विभिन्न चीज़ों को दिया गया है। यहाँ देखते हैं, देखिए संविधान की प्रस्तावना संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करती है।
और संविधान का जो मुख्य उद्देश्य है वह है भारतीय जनता को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता और प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। ठीक है, और व्यक्ति का उत्कर्ष कहीं संपूर्ण राष्ट्र के उत्कर्ष में बाधा न बन जाए, इसीलिए संविधान में बंधुत्व की भावना पर भी बल दिया गया है। ठीक है, और इन सब के बारे में अगर आप आगे चल करके हम लोग जब इन चैप्टर्स को देखेंगे, मूल कर्तव्य हो गए, चाहे तो <clears throat> मूल अधिकार हो गए या फिर चाहे तो डीपीएसपी हो गए, वहाँ पर इन सब के बारे में बाकायदा व्याख्या भी हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? तो भारतीय संविधान के उद्देश्यों को संविधान की प्रस्तावना जो है वह प्रतिबिंबित करती है, जिसमें कि कई प्रकार के न्याय और कई प्रकार की स्वतंत्रताएं दी हुई हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान की उद्देशिका में कई बार बताया गया, तीन प्रकार का न्याय है, पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, दो प्रकार की समानता और एक प्रकार का बंधुत्व या फिर भ्रातृत्व दिया गया है। तीन प्रकार की स्वतंत्रता कौन कौन सी, <clears throat> तीन प्रकार का न्याय कौन कौन सा है? आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक न्याय। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत की उद्देशिका में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। सामाजिक न्याय से तात्पर्य प्रत्येक नागरिक के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना कोई भेदभाव किए समान व्यवहार किया जाए। तो आर्थिक न्याय का मतलब होता है आर्थिक आधार पर किसी के साथ भेदभाव न हो, और राजनीतिक न्याय का अर्थ है कि प्रत्येक नागरिक को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होंगे। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है? ए उद्देशिका और मूल अधिकार, बी उद्देशिका और डीपीएसपी, सी मूल अधिकार और डीपीएसपी, या फिर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। <clears throat> तो उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों यानी कि ऑप्शन नंबर बी में आर्थिक न्याय के बारे में बात की गई है। आर्टिकल 39 आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको समझ में आएंगी चीज़ें आर्थिक न्याय से संबंधित। <clears throat> नेक्स्ट अभी देखेंगे मूल कर डीपीएसपी को भी देखेंगे, इसके बाद शासन प्रणाली के बाद नागरिकता, मूल अधिकार, ये सब कंप्लीट करते हुए वहाँ चल देंगे।
भारत के संविधान की उद्देशिका संविधान का भाग है किंतु कोई विधिक प्रभाव नहीं रखती है। बी, संविधान का भाग नहीं है और कोई विधिक प्रभाव भी नहीं रखती है। सी, संविधान का भाग है और वैसा ही विधिक प्रभाव रखती है जैसा कि उसका कोई अन्य भाग। डी, संविधान का भाग है किंतु उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है। चलिए, जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, संविधान का भाग है हमारे संविधान की उद्देशिका, लेकिन अन्य भागों से यदि इसे स्वतंत्र कर दिया जाए तो इसका कोई भी विधिक प्रभाव नहीं है, क्योंकि संविधान के अस्पष्ट प्रावधानों की व्याख्या करने के लिए उद्देशिका का प्रयोग किया जा सकता है। ठीक है, देखिए केशवानंद भारती वाद में, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने उद्देशिका को संविधान का भाग माना और सर्वोच्च न्यायालय ने बेरूबेरी यूनियन 1960 में प्रकट 1960 में दिए गए अपने निर्णय को यहीं से पलट भी दिया था। ठीक है, अब उद्देशिका संविधान का भाग है और संविधान के अन्य भागों के निर्वचन में उद्देशिका से सहायता ली जाती है, लेकिन संविधान के अन्य भागों से स्वतंत्र होकर के उद्देशिका का कोई भी विधिक प्रभाव नहीं होता है। <clears throat> Next है कि संविधान में दिया गया आमुख या प्रस्तावना या उद्देशिका पहला, न्यायालय में लागू नहीं होता है। दूसरा, महत्वपूर्ण है और उसकी उपयोगिता है। तीसरा, शासन करने के उद्देश्यों को उल्लिखित करता है। चौथा, संविधान के संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। नीचे दिए गए कूट में आपको सही उत्तर का चयन करना है। कूट है ए एक और दो, बी दो और तीन, सी एक दो और तीन या डी दो तीन और चार। चलिए, यहाँ पर सभी के सभी कथन सही हैं और यहाँ कहीं पर भी पूरे के पूरे कथनों के बारे में बात नहीं की गई है। ठीक है, तो एक दो तीन चार सभी के सभी सही हैं। ठीक, <clears throat> हालांकि आप चाहें तो किसी एक को भी स्किप नहीं कर सकते हैं। ठीक है, बेस्ट आंसर इसमें से कहाँ से छाटा जाए सोचने दीजिए। तो कब का प्रश्न है, 2004 का है, तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, प्रश्न गलत है। आप चाहे सी के साथ जाइएगा चाहे डी के साथ चले जाइएगा, जिसमें भी मैक्सिमम विकल्प होते, दोनों ही स्थितियों में आपका आंसर जो है वह सही हो जाएगा। <clears throat> Next है कि निम्नलिखित में से कौन सही है। ए, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत नहीं है। बी, देश में सामाजिक समानता पहले से विद्यमान थी। सी, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। या डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। <clears throat> चलिए, जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है यानी कि विद्यमान है। संविधान के अनुच्छेद 14 से 78 तक समता के अधिकार में विभिन्न प्रावधानों के तहत सामाजिक समानता को लाया गया है। ठीक है, और संविधान की प्रस्तावना में भी सामाजिक न्याय प्राप्त करने की बात कही गई है। तो फिलहाल इसी के साथ यह लेक्चर यहीं कंप्लीट होता है। नेक्स्ट और अगले लेक्चर में हम लोग शासन प्रणाली के संदर्भ में बात करेंगे। तो thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।